नमस्कार, मैं आपकी तरह ही एक नौकरीशुदा व्यक्ति हूँ जिसे इस कोरोना के महाकाल में रोज़ ऑफिस जाना पड़ता है। कोरोना ने एक ऐसी वैश्विक महामारी का रूप ले लिया है जिससे कोई भी देश अछूता नहीं है। देश ही क्या, देश के सारे नागरिक कोई भी इससे अछूता नहीं है, चाहे वो प्रधानमंत्री हो, राष्ट्रपति हो। तो क्या ऐसी महामारी में हम लोग बच सकते हैं? तो आइए आज मैं आपसे कुछ ऐसी ज़रूरी बातें करूँ जिससे कि हम लोग बच सकते हैं कोरोना से। हम लोग जब रोज़ ऑफिस जाते हैं तो हमें कुछ बातें ध्यान रखनी चाहिए जिससे कि हम चाहें तो कोरोना से जमकर लड़ सकते हैं। तो सुबह उठने के साथ, तैयार होने के साथ आपको एक बात ज़रूर ध्यान रखनी है कि आपके पास कोरोना से लड़ने लायक सारी सामग्री उपलब्ध हो। इन सामग्रियों में सबसे प्रमुख आपका मास्क, आपका सैनिटाइज़र और अगर कोई स्प्रे है तो वो। अगर आप अपने गाड़ी से जाते हैं ऑफिस तो या कंपनी बस से जाते हैं ऑफिस तो आपको ये बातें ध्यान में रखनी ज़रूरी है कि आपको कभी भी अपने हाथों पर सैनिटाइज़र लगाना है और तभी आपको अपनी गाड़ी यूज़ करनी है। अगर आप कंपनी बस से जा रहे हैं तो भी आप अपनी बस की सीट पर सैनिटाइज़र स्प्रे कर सकते हैं और फिर उस सीट पर बैठिए, क्योंकि उस बस को बहुत सारे लोगों ने यूज़ किया होगा या यूज़ करेंगे। जब आप ऑफिस पहुंचते हैं तो अपनी ऑफिस की कुर्सी, टेबल इत्यादि को भी सैनिटाइज़र से स्प्रे कर लें, उसके बाद ही उसका उपयोग करें। और ऑफिस में मीटिंग्स तो होती ही हैं, तो इससे कैसे बचें, क्योंकि मीटिंग रूम कॉमन होता है और उसे बहुत सारे लोग यूज़ करते हैं, तो वहाँ भी आपको ये ध्यान रखना पड़ेगा कि आपके पास सैनिटाइज़र स्प्रे हो और आप उसे उस जगह को स्प्रे कर लें, उसके बाद ही उसमें बैठें। अगर मीटिंग में ये ऐसा करें कि आप कम से कम मिलें, लेकिन अगर मिलना ज़रूरी हो तो आप तुरंत ही मीटिंग के बाद सैनिटाइज़र का उपयोग करें और इस तरह से आप मीटिंग्स में बच सकते हैं। फिर आता है कैंटीन। अगर आप कैंटीन जाते हैं तो कैंटीन में भी आपको social distancing के हिसाब से बैठना पड़ेगा और खाने में भी ये ध्यान रखना होगा कि आप दूर बैठें और हो सके तो चम्मच से ही खाएं, हाथ का उपयोग ना करें। अगर हाथ से खाने की ज़रूरत पड़ती है तो फिर आप अच्छे से पहले साबुन से हाथ धो लें और तभी हाथों से खाएं।
ऑफिस से निकलते वक्त आप अपने सारे सामान को अच्छे जगह पे रख दें। उसके बाद जब आप घर पहुँचते हैं तो घर आने से पहले आपको ये देखना है कि आप अपने हाथ पैर अच्छे से धो सकें बाहर तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो घर में घुसने के साथ आपको घर के बाथरूम में जाना है, नहाना है, सारे कपड़े धोने हैं और उसके बाद ही घर में अंदर के कमरों में जाना। और घर में जो भी जगह पे आपने नहाने से पहले कदम रखा है उसको भी पोंछ देना है। ये सब बातें अगर हम लोग अपनी ध्यान में रखेंगे तो सिर्फ हम अपने आप को ही नहीं, अपने दोस्तों को, अपनी फैमिली को बचा सकते हैं कोरोना से। क्योंकि सबसे ज़रूरी चीज़ इसमें यह है कि हमें दिन भर मास्क का उपयोग करना है, क्योंकि गवर्नमेंट ने भी बोला है और ये एक रिपोर्ट आई है कि अगर दो लोग मास्क का यूज़ करते हैं तो कोरोना के होने की संभावना घटकर एक दशमलव पाँच प्रतिशत हो जाती है। और अच्छी क्वालिटी का मास्क यूज़ कर सब social distancing ज़रूर रखें। social distancing और मास्क का उपयोग किया तो कोरोना नहीं होगा। इसीलिए मोदी जी ने भी बोला है छः फीट की दूरी है ज़रूरी। तो ये हमें हमेशा याद रखना है, मास्क का उपयोग करना है, सैनिटाइज़र का उपयोग करना है। और ये बातें हम लोग जब तक ध्यान में रखेंगे तो कोरोना हमसे दूर ही नहीं रहेगा, सिर्फ हमसे ही नहीं, हमारे फैमिली से, हमारे दोस्तों से और हमारी ज़िंदगी से दूर हो जाएगा। धन्यवाद दोस्तों, आप इसी तरह मेरी बातें सुनते रहिएगा। धन्यवाद।